नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Him Today यूट्यूब चैनल में। तो आज हम आपके लिए लाए हैं H P S S C J O A post code 556 से जुड़ी हुई एक खबर। तो जो पोस्ट कोड 556 है वो सिर्फ जूनियर ऑफिस असिस्टेंट है, और जो पोस्ट कोड 727 जिसकी वैकेंसी दिसंबर में निकली थी वो उसका पोस्ट नेम अलग था, उसका था जे ओ ए I T, उसमें I T जुड़ा हुआ था, लेकिन 556 कोड में I T शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया था। तो दोस्तों, खबर से पहले हम आपको इसकी थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं कि पोस्ट कोड 556 आखिर है क्या। तो आपको ले चलते हैं 2016 में, आज से तीन साल पहले, जब 18 अक्टूबर 2016 को आयोग ने वैकेंसी निकाली थी। तो ये वैकेंसी निकाली थी 1006 पदों को भरने के लिए डिफरेंट कैटेगरी में। तो जो वैकेंसी निकाली थी उसमें इन्होंने अठतीस हज़ार नौ सौ बत्तीस एप्लीकेशन इनको मिली। इसमें से इन्होंने चौंतीस हज़ार एक सौ चौवन सेलेक्ट कर दिए थे स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए। और जो स्क्रीनिंग टेस्ट की डेट रखी थी वो रखी थी 28 अप्रैल 2017, आज से दो साल पहले की डेट है ये। उसमें बीस हज़ार नौ अभ्यर्थी रिटन टेस्ट देने बैठे थे और चौदह हज़ार एक सौ पैंतालीस रिटन टेस्ट देने नहीं आए थे। उनमें से टोटल बीस हज़ार नौ एग्ज़ाम दिया और दस हज़ार तीस को आयोग ने क्वालिफाई कर दिया नेक्स्ट राउंड के लिए, जो कि होता है टाइपिंग टेस्ट। अब तब से ये मामला अटका हुआ है। तो आप देख सकते हो जो रिटर्न हुआ था वो हुआ था 28 अप्रैल 2017 को। इसके बाद अभ्यर्थियों ने 17 से 22 दिसंबर तक धरना दिया था आयोग के बाहर, बट आयोग ने उन्हें आश्वासन दिया कि जल्द ही रिजल्ट को डिक्लेयर किया जाएगा। आयोग से ये आश्वासन मिला था कि 10 दिन के अंदर रिजल्ट को घोषित किया जाएगा, लेकिन अभी तक एक महीने से ऊपर हो गया है तो रिजल्ट अभी तक आया नहीं है। इसके बाद अभ्यर्थी आयोग तक नहीं रुके, वो मुख्यमंत्री के पास भी गए, लेकिन मुख्यमंत्री से मिलके भी कोई हल नहीं निकला। इसके बावजूद कार्मिक विभाग से भी अभ्यर्थियों ने पूछा तो अधिकारियों से पूछने पे उन्हें अलग-अलग जानकारी मिली, कोई एग्जैक्ट उन्हें इसके बारे में कोई भी उत्तर नहीं मिला। अब अभ्यर्थियों ने 4 फरवरी से क्रमिक अनशन को बैठने की तैयारी कर ली है और अभ्यर्थियों ने इससे इसके लिए आयोग के जो सचिव होते हैं उनको भी ज्ञापन सौंप दिया है। तो जे ओ ए I T के अभ्यर्थी क्रमिक अनशन पे बैठने जा रहे हैं 4 फरवरी 2019 को। ये थी JOA 556 से रिलेटेड खबर। अगर आपको इस तरह की खबरें और हिमाचल में जुड़ी हुई कोई भी खबर, नौकरियों की जानकारी चाहिए हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम आपको इस तरह की जानकारी देते रहें।